हलो दोस्तो वेलकम तो स्टड़ी उनिवर्स मद्यपरदेश की नमबर वन चैनल फॉर डेनी करंट अफियर और MPGK के इस वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तो आज हम डिवीजन सागर यानि संभाग सागर के बारे में बात करेंगे इससे पहले दोस्तो मैंने आपको बु बोपाल से related question है बोपाल संभाग से related बोपाल के जिलों से related वो सभी आप तक ले कर आए हैं दोस्तो मेरी guarantee है अगर आप इस वीडियो को बहुत गहर से दिखती हैं तो जितने भी आपके आने वाले exam हैं उनके लिए बहुत important है दोस्तो सागर संभाग में चैजले आती हैं इन इसने भी जो वहाँ पर इस्तित जगए हैं उनके बारे में गहन जानकारी के साथ में यह वीडियो आप तक ले कर दोस्तो सबस्पहले बात करती हैं सागर संभाग की तो यह जो मैं red clip कर रहा हूं यह दोस्तो यह सागर संभाग आप दिख पा रहे हों इसमें टीकमगर, छत गोशित किया गया था तो कुल मिलाकर सागर संभाग में छे जले हैं जिनका नाम है सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगर और निमाडी अब दोस्तों आपको इक और इंपूट इंफेक्ट बता दें तो पन्ना, छतरपुर, टीकमगर, निमाडी और सागर इन पांच जिलों की सीमा जो है उत्तरप्रदीश से टच करती है, वहीं सिर्फ एक ऐसा जिला है, जो दमोह हुए, जिसकी सीमा उत्तरप्रदीश से टच नहीं करती है, तो दोस्तों ये भी एक इंपूर्टेंट क्वेशन बन जाता है, तो आपको याद रखना है, अब दोस्तों सब बात करती हैं सागर डिस्टिक की यानी जिला सागर की तो यह आप मैप में जिला सागर देख पा रहे होंगे जिसमें सभी तहशिलों के बारे में बताया गया है चली दोस्तों अब हम आप आपको बताती है जिला सागर की important fact क्या क्या बारे में जो सबसे पहले fact है भारत की हिर जिसे डॉक्टर हरी सिंग और विश्विध्याले की नाम से जाना जाता है इसकी स्थापना 1946 में की गई थी सागर में ही जवाला नेलुक पुरेश अकेडमी प्रिसिक्षन किंद्र यह भी सागर में ही इस्तित है दोस्तों यह मद्धिश का दूसरा प्रिसिक्षन केंद्र है इन दौर में बनाया गया है नापतोल प्रिसिक्षन संस्थान भी सागर में ही इस्तित है इस्तेनलेस स्टील कॉंप्लेक्स की इस्तापना भी सागर में ही की गई है दोस्तों सागर में एक बीना तैसिल है जहां पर कीटना सक सैंत्र लगाया गया है नौरा देही वन्नेची अभ्यारण भी सागर में ही इस्थित है और दोस्तो नौरा देही वर्णेचीव अभ्यारण छेत्रफल के आधार पर मद्यपरदीश का सबसे बड़ा जो अभ्यारण है और यह सागर में ही इस्थित है मंगलगिली चैन्तिर्थ सागर में ही स्थित है धामोनी और्ज सागर में लगाया जाता है दोस्तो स्वान योजना है जो इसकी शुरुआ 2004 में सागर से ही की गई थी तो दोस्तो ये important fact हैं आप सागर के वारे में कुछ और हैं आपको बता दें तो भारत मद्वर्देश की पहली DNA प्रयोक साला सागर में ही बनाए गई है सागर सम्भा बुनेलखंड का हिस्सा है दोस्तो अब बता दें आपको ये जो बुनेलखंड जो एरिया है जो मद्यप्रदेश का बुनिल खंड है उसके जितने भी जिले हैं वो सागर जिले में इस्थत है यानि दोस्तो सागर, चतरभूर, पन्ना, टीकमर, निमाडी और दमूर ये सभी बुनिल खंड की हिस्सा है ये सभी जिले जो है वह बुनिल खंड एरिये की हिस्से है इसके बाद दोस्तो बात करते हैं फोरेंसिक साइंस लेबरेटरी की सागर में ही की गई थी पहली बार प्रदीश में अपराज अनुसंदान प्रिसिक्षन संस्थान की सागर में ही की गई है दोस्तो बीना ताब विद्युत ग्रह सागर में ही बनाया गया है इक और important fact दोस्तो रह गया है वो आपको बता दे तो बी ना में तेल सुधक कारखाना है जो ओमान की सहायता से बसाया गया है दोस्तो इसका उद्गाटन माननीय मनमोहन सिंग जी ने किया था तो ये दोस्तो important fact हो गया है सागर की अब बात करते हैं नेक्स्ट दमोह जिले की बारी में तो मैप में आप ये दमोह जिले को देख पा रहे होंगे कटनी, कटनी, पन्ना, छतरपूर, सागर इन सब इस जिलों से घिरा हुआ है दमोह अब बात करते हैं दमोह के important fact तो मद्यप्रिदेश में सरवादिक बालसर में दमोह जिले में इस्थित है अब दूस्तो एक्जाम में question पूछा जा सकता है आप से कि सरवादिक बालसर में किस जिले में इस्थित है मद्यप्रिदेश में तो उसका सई option होगा दमोह जिले में मद्पृतिस की पीतन लगरी के नाम से दमोय को जाना जाता है ये भी important fact है दमोय में डावन्ट सीमेंट का कारखाना इस्थापित किया गया है कुंडलपुर जैनतीर्थ इस्तल दमोय में ही इस्थित है पानदकपुर जहांपर श्ममंदर है यह हिंदू तीर्थ इस्थल दमोय में ही इस्थित है कासा और पीतल वर्तन सेंटर समोय में इस्थित है दोस्तो आपको बता दे दमोय को प्राचीन काल में तुड़ी कर की नाम से जाना जाता था ये दोस्तो एक important fact हर बार exam में पूछा जाता है दमोय को तुड़ी कर की नाम से जाना जाता था प्राचीन काल में अमाना ओद्यो के केंद्र इस्थित है दमोय में और रानी दुरबावती अभ्यारन ये भी दमोय में ही इस्थित है तो दोस्तो ये important fact होगा दमोय की बारे में करते हैं next पन्ना की बारे में तो तीसरा जिला है पन्ना मैप में आप देख पा रहे होंगे ये पन्ना जिला है अब दोस्तो important fact की बारे आती है पन्ना जिला उनकी बारे में बात करें सनरक्षन इस्थल बनाया गया है अजैगर क्षेत्र की द्रस्टी से दोस्तों यहाँ पर तहसील है अजैगर तहसील चित्रफल की द्रस्टी से जो मद्यप्रदेश की सबसे बड़ी तहसील इस्थेत है दोस्तों यह दमों नहीं अचनावत का रज़्च पन्ना ही इस्थित है पन्नाराश्ची उध्यान में प्रोजेक्ट टाइगर से शुरूआद की गई थी यह दूस्तु एक important question है यहां से आपढ़िए पन्नाराश्ची उध्यान में project tiger की जो शुरूआद की गई थी वह है 1995 में की गई थी एक important fact एक्जाम में पूछा जा सकता है पन्ना राश्टी उद्यान की इस्थापना की गई थी 1981 में और प्रोजेक्ट टाइगर जो किया गया था शुरुआत वह की गई थी 1995 में दो इंपूटेंट अलग-अलग क्वेशन है और दोस्तों आपको बता दे पन्ना राश्टी उद्यान च्छतरपुर और पन्ना दोनों जिलों में इस्थे थे यानि आधा आधा एरिया दोनों जिलों में पड़ता है गंगाओ अभ्यारण जो 68 वर्ग किलो मीटर एरिये में फैला है वह पन्ना में ही इस्थे थे अजैगर का किला पन्ना में ही इस्थे थे दूस्तों ये एक इ चत्रपुर की बारी में। तो में आप में ये जिलह का नाम चत्रपुर रखा गया है। मुक्ति दोस्तों जेजाक मुक्ति के नाम से जाना जाता था छतरकुर को चंदेलो दुआरा निमित खजराओ यही पर इस्तित हैं दोस्तों खजराओ को 1986 में युनेस्को दुआरा विश्टो ब्रासत की सूची में शामिल किया गया था अखिल भारतिय सास्त्रिय संगीत समारो है और नत्य समारो है दोस्तों जो भारत का सबसे बड़ा नत्य समारो है यह खजराहो में आयुजित किया जाता है जिसे खजराहो नत्य महुत्सवप के नाम से भी जाना जाता है खजराओ को खजूर बाहक के नाम से भी जाना जाता है खजराओ को शिल्प कला तीर्थ के नाम से जाना जाता है आपको जैसे की पता है दोस्तों खजराओं में बहुत से मंदर इस्थित है जिसकारण इन्हें शिल्प कलातीर्थ के नाम से घजराओं को जाना जाता है घजराओ शेत्र को पहले चेदी के नाम से भी जाना जाता था तो तीन क्वेशन दोस्तों बन जाते हैं चेदी, खजूर बाहक और जेजाक हुट्टी इन तीनों नामों से खजराहों को प्राचिनकाल में जाना जाता था केन गडियाल अप्यारण 45 वर्ग किलोमीटर में फैला है यह चतरपूर में ही इस्थित है केन बहु उद्योश्य परियोजना चतरपूर और पन्ना जिले में केन नदी पर बनाई जा रही है उर्मिल परियोजना चतरपूर जिले में इस्थित है जो दोस्तों उर्मिला नदी पर इस्थित है चंद्रापुर और द्योगत केंद्र इस्तित है चतरपुर जिले में आदिवासी कला संगराले खजराहो में बनाया गया है और दोस्तो आपको पता है खजराहो चतरपुर जिले में ही इस्तित है बेगम असगारी बाई का जन्म भी छतरपुर जिले और सागर संभाग में हुआ था तो ये एक important fact दोस्तों आपको याद रखना है अब चलते हैं पर दोस्तों तो next है जिला टीकमगड अब बात करते हैं district टीकमगड की तो दोस्तों ये जो एरिया है ये इतना एरिया आप अगर हटा दे ये एरिया दोस्तों अब बरतवान में टीकमगड में नहीं आता है ये दोस्तो निवाडी में पढ़ता है जो निवाडी नया जिला बनाए गया है उसमें पढ़ता है बांकी का जो ये दोस्तो एरिया है वह है टीकमगर जिले में ही आता है तो आपको इतना याद रखना है निवाडी और टीकमगर अब अलग अलग जिले बन चुकी है पहले न टीकमगड जिले से ही किया गया है मत्यपदेश में सरवादिक तालाब टीकमगड जिले में ही इस्थित हैं टीकमगड को बुंदिलों की शौरी की भूमी के नाम से भी जाना जा सकता है अब दोस्तों आप सोचते होंगे यह कैसे important fact है अब question आ सकता है बुंदिलों की शौरी क भूमी के नाम से भी जाना जाता है हर्दॉल की मनवती यहीं पर मांगी जाती है प्रतापकुरा ओद्यों के विकास के इंदर इस्थित है टीकमगड में अब दोस्तों next बात करते हैं जिलार निमाडी की अब दोस्तों यह तो कुछ पिक्चर नहीं मिल रही थी दोस्तों इ निमाडी प्रत्वीपुर इन को अलग करके यानि ठीकमड से इन तीन तहसीलों को अलग करके मद्यप्रदेश का 52 जिला बनाया गया है निमाडी तो यह दोस्तों आखरी जिला बनाया गया है मद्यप्रदेश में 52 और इसे 2018 में बनाया गया था अब दोस्तों बात करते हैं जिला निवारी के कुछ important fact की तो उनकी बारी में ओर्चा का रामायण संग्रहलय यहीं पर बनाये गया है यानि दोस्तो ओर्चा में रामायण संग्रहलय बनाये गया है जो निवारी में ही इस्थित है मत्यप्रदेश की अयोध्यया नगरी के नाम से ओर्चा को जाना जाता है और दोस्तों आपको बता दें ओर्चा अब निवाडी जिले में ही इस्तित है स्वतंता सिनानी चंदर सिखर आजाद यहीं भूमी गत हुए थे तो यह भी दोस्तों एक important fact है कि आपको एक्जाम में पूछा जा सकता है कि जो चंदर सिखर आजात थे वह है मद्यप्रदेश के किस जिले में भूमी गत हुए थे तो इसका सही option है दोस्तो निवाडी जिले में जो बरतमान में निवाडी है चेत्फल की दरस्टी से मद्यप्रदेश का सबसे चोटा जिला यही है यह दोस्तो most most important question है आने वाले एक्जाम में तो पूछा ही जाएगा मैं लिख के दे सकता हूँ दोस्तो चेत्फल की दरस्टी से मद्यप्रदेश का सबसे चोटा जिला है निवाडी तो यह दोस्तो आपको याद रखना है बहुत important question है और चा प्यारण जो 44.9 km के एक शित्र में फैला है यह टीकमगड में ही इस्तित है और चा बेतवा नदी की किनारे इस्तित है जो टीकमगड में इस्तित है और चा उत्सब की शुरुवात 1994 में की गई थी यानि 1994 में और चा उत्सब की शुरुवात की गई थी जो टीकमगड में इस्थित है ये मैंने आपको बताई दिया है जहांगीर महल, शहीद इसमारग, फूलबाग और चतरोज मंदिर ये सबी दूस्तों और्चा में ही इस्थित है तो आपको इतना और्चा के बारे में यानि और इसके अलावा निवाड़ी के बारे में याद रखना है क्योंकि ओचा भी अब निवाड़ी जिले का हिस्सा है तो इसलिए आपको निवाड़ी के बारे में ये सब याद रखना है जैसा कि दूस्तों मैंने आपको बताया सागर संभाग के जितने भी जिले थे उनके important fact बताए इसके अलावा सागर जिले के भी important fact बताए अब दोस्तो आपकी duty बन दिये कि आप इस वीडियो को जादस जादा share कीजिए ताकि और लोग भी पढ़ सके दोस्तो मेरी ये guarantee है आपका जो exam है आने वाले exam है उसमें अगर इन जिलों से question पूछा जा सकता है तो इन से बाहर question नहीं पूछा जाएगा या तो आप मारी चैनल study universe को ज़्यादा ज़्यादा subscribe कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए वीडियो को next division यानि किसी और दूसरी संभाग को लेकर आएंगे आप हमें comment box में बताएं आपको कौन से संभाग का वीडियो चाहिए तो बो भी मैं आपको लेकर आऊगा तो आज के बस्तना ही नमस्कार have a nice day